दोस्तों नमस्कार, हमारे खास बुलेटिन खबर दिन भर में आपका बहुत बहुत स्वागत है। छत्तीसगढ़ के बीजापुर में आज माओवादी नक्सलियों के हमले में सीआरपीएफ के 22 जवान शहीद हो गए, वहीं 31 जवानों के घायल होने की खबर है, जबकि 21 जवान अभी भी लापता हैं। घटना शनिवार की है जब नक्सलियों ने सीआरपीएफ के जगदलपुर फोर्स कैंप पर हमला कर दिया। घटनास्थल पर पहुंचे सीआरपीएफ के डायरेक्टर जनरल कुलदीप सिंह ने बताया कि नक्सलियों को जवाब देने सुकमा बीजापुर बॉर्डर पर सर्च ऑपरेशन तेज हो गया है। घायल जवानों को बीजापुर के सरकारी अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने इस नक्सली हमले को लेकर राज्य के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल से बात की और मदद का भरोसा दिलाते हुए जरूरी कदम उठाने को कहे हैं। भारत के पड़ोसी देशों में हिंदू बदतर जीवन जी रहे हैं। सीडीपीएचआर की एक रिपोर्ट में यह खुलासा हुआ है कि यदि ऐसा ही रहा तो 25 साल बाद बांग्लादेश में कोई हिंदू नहीं बचेगा। सीडीपीएचआर ने अपने एक सर्वे के बाद भारत के सात पड़ोसी देशों की मानवाधिकार रिपोर्ट जारी की है, जिसमें यह बात सामने आई है कि वहां के हिंदुओं की हालत बदतर है। रिपोर्ट की माने तो 25 साल बाद बांग्लादेश में जहां हिंदुओं का नामो निशान नहीं रहेगा, वहीं अफगानिस्तान में हिंदू विलुप्त हो जाएंगे। इसके अलावा इंडोनेशिया और श्रीलंका में भी हिंदुओं के खिलाफ धार्मिक कट्टरता का माहौल है। पड़ोसी देश पाकिस्तान में आवाज उठाने वाले अल्पसंख्यकों की हालत और भी खराब है। दिल्ली वक्फ बोर्ड के चेयरमैन अमानतुल्लाह खान ने स्वामी यति नरसिंहानंद सरस्वती के खिलाफ जामिया नगर थाने में शिकायत लिखवाकर गिरफ्तारी की मांग की है। आप विधायक अमानतुल्लाह का आरोप है कि नरसिंहानंद ने इस्लाम और मुस्लिम धर्मगुरुओं के बारे में अपमानजनक टिप्पणी की है। हालांकि इसके खिलाफत करते हुए अमानतुल्लाह ने यहां तक कह दिया कि यदि भारत में शरिया कानून होता तो ऐसे साधुओं का सिर और जीभ कलम कर दिया जाता। अमानतुल्लाह ने जहां एक तरफ कानून के सम्मान की दुहाई दी, वहीं दूसरी तरफ साधु के सिर कलम करने का भी संकेत दिया। बीजेपी विधायक कपिल मिश्रा ने इसे लेकर अमानतुल्लाह के खिलाफ लिखित शिकायत देकर कार्रवाई की मांग की है। उत्तराखंड के पहाड़ी जंगलों में लगी आग बुझने का नाम नहीं ले रही है। इससे सरकार और रहवासियों की टेंशन बढ़ गई है। सूचना के मुताबिक आग 3 मार्च की रात 12:40 बजे लगी और देखते ही देखते टिहरी गढ़वाल के उनियाल गांव, पिथौरागढ़, उत्तरकाशी के वनों तक फैल गई। वन विभाग इसे बुझाने में विफल दिख रहा है, जिसे देखते हुए केंद्र सरकार ने यहां एनडीआरएफ की टीमें और हेलीकॉप्टर भी भेजे हैं। इस मदद के लिए मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने गृह मंत्री अमित शाह का शुक्रिया कहा है और भरोसा दिलाया है कि इससे वनाग्नि पर काबू पाने में मदद मिलेगी। महाराष्ट्र में सरकार फिर से लॉकडाउन लगाने की तैयारी में है। दरअसल कोरोना के बढ़ते कहर को देखते हुए नियंत्रण की बड़ी चुनौती खड़ी हो गई है। इसे रोकने आज मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने मंत्रालय में एक उच्च स्तरीय बैठक की, जिसमें कोरोना नियंत्रण और लॉकडाउन को लेकर तमाम पहलुओं पर चर्चा की गई। माना जा रहा है कि सरकार सर्वाधिक कोरोना प्रभावित शहरों में फिर से लॉकडाउन लगा सकती है। उधर सरकार की सहयोगी पार्टी एनसीपी के नेता नवाब मलिक ने भी लॉकडाउन का समर्थन किया है, जो कल तक इसके खिलाफत में थे।
दरअसल राज्य में कोरोना के एक्टिव मामले चार लाख के पार पहुंच गए हैं। 24 घंटे में उनचास हजार से अधिक केस मिले हैं, वहीं 277 की मौत हो गई है। इसलिए सरकार कोरोना संक्रमण को लेकर चिंतित है। यूपी का बाहुबली नेता मुख्तार अंसारी 8 अप्रैल से पहले पंजाब से यूपी में शिफ्ट होने वाला है। पंजाब सरकार ने चिट्ठी लिखकर यूपी सरकार को बताया है कि 8 अप्रैल से पहले मुख्तार अंसारी बांदा जेल में पहुंच जाएगा। 12 अप्रैल को पंजाब में होने वाली सुनवाई में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए अंसारी को पेश करना होगा। पंजाब के अपर मुख्य गृह सचिव ने मुख्तार अंसारी के स्वास्थ्य कारणों का हवाला देते हुए यूपी सरकार से उसके स्थानांतरण के लिए सुरक्षा और मेडिकल इंतजाम करने को कहा है। मुख्तार अंसारी कई जघन्य मामलों में आरोपी है। दिल्ली के पूर्व विधायक और बीजेपी नेता कपिल मिश्रा के एक आह्वान से देश के कई शहरों और गांवों में धार्मिक स्थल साफ होने लगे हैं। क्लीन माई टेम्पल नामक इस अभियान से प्रेरित होकर तमाम लोग अपने आसपास के मंदिरों की सफाई करने लगे हैं। आज देश के कई हिस्सों से मंदिरों की साफ सफाई की तस्वीरें आई, जो सोशल मीडिया पर दिन भर छाई रहीं। कपिल मिश्रा ने हिंदू इकोसिस्टम हैशटैग से मंदिरों को क्लीन करने का यह अभियान चला रखा है। महाराष्ट्र सरकार ने कोरोना संक्रमण को रोकने राज्य भर में कोविड वैक्सीनेशन तेज कर दिया है। राज्य के स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर राजेश टोपे ने बताया कि 3 अप्रैल को एक दिन में चार लाख बासठ हजार नागरिकों को कोरोना की वैक्सीन दी गई, जो देश के अन्य राज्यों की तुलना में टीकाकरण का सबसे हाई रिकॉर्ड है। बता दें कि महाराष्ट्र में अब तक कुल तिहत्तर लाख से अधिक लोगों को कोविड वैक्सीन दी जा चुकी है। इसमें पैंसठ लाख लोगों को पहली डोज, जबकि सात लाख पचानवे हजार लोगों को दूसरी डोज दी गई है। आज मुंबई के दहिसर इलाके में स्थापित एक कोविड केयर सेंटर में आग लगने से चारों तरफ अफरा तफरी फैल गई। आग दोपहर के समय कोविड केयर सेंटर की छत से फैली। सेंटर की एक कर्मचारी के अनुसार आग शॉर्ट सर्किट से नहीं बल्कि सिगरेट या जलती हुई चीजों को फेंकने के कारण लगी होगी। हालांकि अभी तक इसका खुलासा नहीं हो सका है। फिलहाल कोविड केयर सेंटर की आग पर काबू पा लिया गया है और वहां के सभी मरीजों को दूसरे हैंगर में शिफ्ट कर दिया गया है। बता दें कि इससे पहले भांडुप के ड्रीम्स मॉल में कोविड सेंटर बना था, जहां पर आग लगी थी। इसमें 11 लोगों की मौत हो गई थी। हालांकि यहां गनीमत रही कि आग चंद मिनटों में ही बुझा ली गई और लोग हताहत होने से बच गए। नवी मुंबई में कोरोना के बढ़ते प्रकोप को रोकने महानगर पालिका प्रशासन और भी चौकन्ना और सक्रिय हो गया है। कमर्शियल प्रतिष्ठानों, दुकानों और मॉल्स के लिए कड़क नियम लगाए गए हैं, लेकिन उनका पालन नहीं हो रहा। इसकी निगरानी के लिए आयुक्त अभिजीत बांगर ने 31 विजिलेंस टीमें गठित की हैं। टीम ने कोरोना सुरक्षा निर्देशों का उल्लंघन करने वालों पर कार्रवाई करते हुए अब तक एक करोड़ साठ लाख का दंड वसूला है। हालांकि आयुक्त ने इसकी बजाय नागरिकों से नियमों का पालन करने और दंड से बचने का आह्वान किया है।
बता दें कि नवी मुंबई में 24 घंटे के भीतर कोरोना संक्रमण के 1200 मामले सामने आए हैं, जो चिंता बढ़ाने वाले हैं। आज के बुलेटिन में बस इतना ही। दीजिए हमें इजाजत, लेकिन दूसरी खबरों के लिए आप देखते रहिए tv1india। नमस्कार। लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए tv1india live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।